Kapil Sharma पूरी तरह से रेडी हैं अपने नए show family time with Kapil Sharma के साथ छोटे पर्दे पर आने के लिए। कॉमेडी की दुनिया के बादशाह कहे जाने वाले Kapil Sharma की हेल्थ इश्यूज के चलते उनके पुराने शो में उन्हें करना पड़ा था कई मुश्किलों का सामना। कपिल ने शाहरुख खान, ajay devgn जैसे कई सारे ए स्टार्स एक्टर्स के साथ की थी शूट को कई बार कैंसिल, और उनका शो के बीच में Sunil Grover के साथ कंट्रोवर्सी होना उनके शो के लिए काफ़ी सारी नेगेटिविटी ले आया था, जिसकी वजह से शो की टीआरपी भी कम हुई थी और आखिरकार चैनल ने शो को बंद करने का फैसला ले लिया। उनके शूट को बार बार कैंसिल करने पर कपिल से बात जब की गई तो उन्होंने ये बयान दिया कि मैं बेवकूफ़ तो हूँ नहीं जो इतने सारे बड़े एक्टर्स को वेट कराऊंगा, वो भी 5 बार। वैसे हम आपको बता दें कि family time with Kapil Sharma के पहले एपिसोड में ajay devgn आएंगे, जिसकी शूटिंग भी पूरी हो चुकी है, जिसके बाद बाकी 2 स्टार्स Tiger Shroff और दिशा पटनी शो के दूसरे एपिसोड में आने वाले थे, लेकिन इस बार भी ये शूटिंग कैंसिल कर दी गई है। अब आप यही सोचे होंगे कि ये शूटिंग कपिल की वजह से ही कैंसिल हुई होगी, पर जनाब इस बार की कहानी कुछ और ही है। इस बार सेट पर कुछ टेक्निकल इश्यूज के चलते शूटिंग को रोकना पड़ा और यहाँ तक कि इस शो के लिए की जाने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस को भी पोस्टपोन कर दिया गया है। चैनल ने इस बात के लिए माफी मांगी है और बताया है कि सेट पर टेक्निकल प्रॉब्लम्स हुई हैं जो जल्दी ठीक नहीं हो सकती और इस शूट को और प्रेस कॉन्फ्रेंस को रिस्केड्यूल जरूर किया जाएगा और ये टीवी शो 25 मार्च को टीवी पर टेलीकास्ट किया जाएगा। वैसे हम आपको याद दिला दें कि रिसेंटली कपिल और Sunil Grover के बीच सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वॉर हुई थी, जिसमें एक फैन ने सुनील को पूछा कि क्यों नहीं है वो इस शो का हिस्सा, जिस पर सुनील ने ट्वीट करके बताया कि उन्हें कपिल की तरफ से उनके नए शो के लिए कॉल ही नहीं आया। और फिर कपिल ने भी सुनील के इस ट्वीट का जवाब देने के लिए काफी सारे ट्वीट्स किए। वेल, अब कपिल का शो शुरू होने के पहले ही कंट्रोवर्सीज में घिर चुका है, तो देखना वाकई इंटरेस्टिंग होगा कि ये शो दर्शकों के दिल में अपनी कितनी जगह बना पाता है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। टेलीविजन से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए हमें Subscribe जरूर करें।